सब्सक्राइब कीजिए लेटेस्ट गुरुजी चैनल को और गंटी आइकन को दबाएए लेटेस्ट एंट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पर्चेज करना चाहते हैं क्योंकि बैसे भी इंडिया में फैस्टिवल सीचन आने वाला है तो अगर आप टीवी प्रोग्राम कर रहे एक लेने के लिए तो मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जिसकी सायता से आप अच्छा तर टीवी खई सकते कम पैसों में और लेकिन मै जाएंगे टिप्स वो अगली वीडियो में कवर करूंगा उसके बाद मैं इसके बाद और वीडियो लेकर आऊंगा कि अगर आप एक टीवी को मोहीटर तर इस्तमाल करते हैं तो उसमें क्या-क्या प्रोब्लम हो सकते हैं या फिर एक वीडियो बहुत ही खास रहेगा क्यों तो कि मैं उसमें कुछ ऐसे चैश्व से बताऊंगा जिससे यह क्लियर हो जाएगा कि अगर आप एक नॉन स्मार्ट टीवी लेते हैं तो वह इसमार्ट टीवी से अच्छा रहता है तो उसके बारे मैं क्लियर करूंगा तो सबसे पहले मैं आप आपसे बात करूंगा टीवी के साइज के बारे में हैं तो साइज एक बहुत ही इंपोर्टेंट फंडा है टीवी खरीदने का क्योंकि अगर आपको रूम छोटा है तो आपको टीवी उसी ही साफ से लेना चाहिए क्योंकि अगर ज्यादा बड़ा टीवी है और आप देखने की दूरी है 5-6 फूट तो आपको प्रॉलम हो सकती है तो मैं आपको पताना चाहूँगा कि आप जितने इंच का टीवी ले रहे हैं जैसे 32 इंच, 40 इंच, 43 इंच तो उतने ही इंच में 1.5 का मल्टिप्लाई कर देंगे तो जितने इंच निकल कहेंगे आप उतनी दूर से उस टीवी को बैठ कर देख सकते हैं तो यह तो हो गया मैं फंडा तो आपको इसमें ज़्यादा घबडा में जरूत नहीं है हालां कि यह सब चीजें इंडिया में कोई जादा नहीं देखता है इंडिया में देखते हैं कि कम प्वसम में अच्छे फीचर किसमें मिल लए हैं उसी टीवी को पसंद किया तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अगर टीवी ले रहे हैं तो HD TV मत लीजिए और हो सके तो HD TV मत लीजिए आज कर जो जमाना है वो फुल HD का है खासकर इंडिया में वैसे तो दुनिया 4K TV चला रही है 4K TV पहुंच गई है तो आप कम से कम फुल HD TV ले सकते हैं दस अस्थी गुड़े 1920 पी यानि कि पिक्सल वाला साथ सो बीस पिक्सल वाला पी वाला मत लीजिए अच्छा रहेगा और टेंटी पी वाले लेजिए तो वह आप के लिए ज्यादा ही अच्छा रहएगा पिच्चर क्वाल्टी अच्छी रहेगी उसके बाद बात करते हैं TV के refresh rate की देखिए TV का refresh rate जो है वो वीडियो को और ज्यादा smooth बनाता है refresh rate ही होता है कि हाला कि जो हम वीडियो देखते हैं वो वीडियो जो है वो कुछ तस्वीरे ही होती है अगर आपके सामने एक सेकेंड में 40 या 50 वार तस्वीर को निकाल दिया जाए तो वो एक तरह से वीडियो फॉर्मेट ही मालूम पड़ेगा तो refresh rate जो है बहुत important है अगर आप टीवी का refresh rate कम है तो आपको वीडियो हैंगिंग की प्रॉब्लम आ सकते है यानि की वीडियो अटक अटक के चल सकता है तो refresh rate 60 हर्टर्ज से तो कम होना ही नहीं चाहिए हो सके तो 120 हर्टर्ज refresh rate हो तो ज़्यादा अच्छी बात है वैसे refresh rate जो है 60, 120, 240 और 600 हर्टर्ज तक का आता है तो 600 और 200 हर्टर्ज का तो अभी आपके लिए हमारे लिए पॉसिबल नहीं है तो यह चीज हर्टर्ज हो गया उसके बाद टीवी का टाइप LCD, LED, OLED, QLED तो वैसे तो टीवी LCD होती है LCD TV का मतलब होता है liquid crystal, liquid crystal display तो इसमें क्या होता है डिस्पले में एक liquid होता है और उसी में छोट-छोटे pixels होते है पिक्सल को light देने के लिए पीछे से floor center tube यानि की CFL lighting का इस्तमाल किया जाता है तो आप तो जानते है CFL की light age इतनी जादा नहीं होती है तो इसलिए LCD display की age इतनी जादा नहीं होती है उसके बाद आती है LED display LED display में भी crystal ही होता है और उसके जो पिक्सल होते है उनको light देने के लिए LED light का ही स्माल किया जाता है जो छोटे-छोटे LED bulb होते है उनके द्वारा light दी आती है तो हम जानते हैं अब भी हम बात नहीं करेंगे आगे चलके हम इसके बारे में बात कर लेंगे उसके बाद होता है सेंसंग ने लॉंच किया एक और नई टेकलोजी क्यू ओलेडी quantum dot light emitting diode तो यह भी बहुत जादा expensive रहता है तो इसके बारे में भी हम बात नहीं करेंगे उसके बाद बात आती है टीवी का contrast ratio contrast ratio टीवी के लिए बहुत जरूरी चीज़ा है उसकी brightness के लिए उसके color clear कितने आएंगे क्योंकि contrast ratio होता है ratio में होता है कि सफेद काले के अपेच्छा कितना काला है सफेद है और काला सपेद के पेच्चा कितना सफेद है यानि कि सीदी बास हम कहें तो काला color वो कितना काला है सफेद color हो ज़्यादा होगा उतना के लिए कलर आए गा नहीं तो कई बार contrast ratio कम होता है जिसकी वजह से सफेद कलर पीला पीला हलका दिखता है या फिर काला कलर ग्रेय टाइप को थोड़े दिखता है तो इन चीज़ों का खास खयाल रखना चाहिए आपको उसके बाद बात आती है 3D TV की तो 3D TV या फिर 2D TV तो हम बता दें आपको कि हमारे अभी तक जितने भी नॉर्मल डी टी एच सर्विस प्रोवाइडर है या फिर और भी कंटेंट है या न्यू चैनल है तो उन पर जाता 2D ही कंटेंट दिखा जाता है 3D कंटेंट नहीं दिखा जाता है 3D कंटेंट में बहु ले रहे हैं तो 3D TV ज्यादा जरूरी नहीं है आप एक नॉर्मन साइट TV ले सकते हैं 2D TV उसी में आपको अच्छा कंटेंट दिखने को मिलेगा 3D कंटेंट के लिए अभी हमें और ज्यादा इंतिजार करना पड़ेगा तो यह तो थी बेहदी बेसिक सी TV बाइंग कायट अ तो आप चीज़ें कभर करंगा उसके बाद अगले वीडियो में यह भी करूँगा कि मॉनिटर को TV तरह कैसे इस्तेमाल करें और उसमें प्रॉब्लम क्या क्या आ सकते हैं या फिर एक TV को मॉनिटर में ऑनीटर क्या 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 प्रवब्लम आ सकते हैं क्योंकि TV TV के लिए बन स्मार्ट फॉन बाइंग गाइड और वी जितने भी टेकनलोजी रेटेड वीडियो हैं वो मैं आप लेकर आता रहता हूं उसके बाद मैं फॉन के रिव्यू जल्दी शुरू करने वाला हूं तो फॉन का रिव्यू आप जो भी लॉंच होता है नहीं जरू करूंगा और यह खईदने के लिए है या नहीं तो दोस्तो आज की वीडियो में मिलते हैं अंगले वीडियो में तब के तक के लिए जैहन बंदे मातरों